Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, अगर हमें mbbs ना मिले तो कौन सा course करना चाहिए, ड्रॉप लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? अगर इस साल किसी course में admission ले लेते हैं तो क्या अगली बार mbbs की तैयारी करके mbbs में admission ले सकते हैं? इन सब बातों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे, क्योंकि जिन कैंडिडेट्स के अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, mbbs government में नहीं हो पा रहा है, उनके मन में ये सवाल जरूर पैदा होता है। तो इन सवालों का जवाब मैं आपको इस वीडियो में मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग दूंगा। फिर आप अपने अकॉर्डिंग जो आपकी सिचुएशन है फैसला ले लें कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो सबसे पहले हम पहले पॉइंट पे आते हैं कि अगर हमें mbbs में admission नहीं मिलता है, मान लो अभी हम कट ऑफ जो मान के चल रहे हैं वो छह सौ बीस के नियर बाई मान के चल रहा हूं मैं ये कट ऑफ, अगर इससे कम मार्क्स आ रहे हैं और वो कैंडिडेट जो private में admission नहीं ले सकते, पेमेंट seat पर admission नहीं ले सकते, तो उनको कौन सा course करना चाहिए? उनकी ऐसी कंडीशन नहीं है कि वो private में admission ले सकें या फिर डीम्ड में admission ले सकें, तो उनको कौन सा course करना चाहिए, इस बात के विषय में हम चर्चा करते हैं। तो देखो, सबसे पहले mbbs तो mbbs है ही, क्योंकि सभी का सपना होता है mbbs करना, और mbbs में अभी आने वाले दस साल तक तो स्कोप ही स्कोप है, आगे का देखा जाएगा आगे क्या होगा, लेकिन mbbs में अभी तक ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो mbbs अगर आपको मिलता है, अगर आप कर सकते हैं, जैसे छह सौ बीस से ऊपर वाले कैंडिडेट हैं उनको तो किसी प्रकार की चिंता है नहीं, उनको तो seat मिलने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। लेकिन इससे नीचे वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो अगर private में admission ले सकते हैं या फिर डीम्ड में admission ले सकते हैं, तो कैसे भी अगर वो अपना डीम्ड वगैरह में private के लिए अगर fees अफोर्ड कर सकते हैं तो वो mbbs में admission ले लें। तो सबसे पहला ऑप्शन तो ये है कि अगर आप mbbs की fees अफोर्ड कर सकते हैं तो आपको mbbs में ही admission लेना है, अगर fees अफोर्ड कर सकते हैं या फिर आपका government में आ रहा है तो। अगर आप इस कंडीशन में नहीं हैं, आपका छह सौ बीस से स्कोर कम है, मैं छह सौ बीस यहाँ एक बिल्कुल ही रेंज नहीं हो सकता है, छह सौ बीस से डाउन भी चली जाए कटो। वैसे मैं एक आइडिया मान के चल रहा हूं कि छह सौ बीस से अगर आपके डाउन आते हैं, आपका mbbs में कहीं admission नहीं मिलता है और आप private की fees अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो इस कंडीशन में जो फीमेल कैंडिडेट हैं, जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं वो एम्स बीएससी नर्सिंग का उन्होंने अगर फॉर्म फिल कर रखा है, आठ जून को एग्जाम है बीएससी नर्सिंग की एम्स की, तो आठ जून को एग्जाम है, उन्होंने अगर फॉर्म फिल कर रखा है तो वो एम्स में बीएससी नर्सिंग का ऑप्शन ले सकते हैं अगर mbbs नहीं मिलने पर। सबसे पहले वो इसी को प्रायोरिटी दें। मैं इसलिए बोल रहा हूं कि एम्स से बीएससी नर्सिंग करने के बाद में कोई भी फीमेल कैंडिडेट बेरोजगार नहीं रहती है। बीएससी नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसियां निकलती रहती हैं। अगर ये वैकेंसी भी नहीं निकलती हैं तो private जॉब भी उनके लिए काफी है। तो फीमेल कैंडिडेट बीएससी नर्सिंग कर सकती हैं एम्स से। और आर्मी की जो बीएससी नर्सिंग है, मैंने इसका सेपरेट वीडियो बनाया है, दोनों का बना दिया था मैंने सेपरेट वीडियो। आर्मी की जो बीएससी नर्सिंग है वो भी फीमेल कैंडिडेट के लिए है। नीट के स्कोर से इस पर admission होता है और इसका जो नोटिफिकेशन निकलेगा, इसके registration की डेट निकलेगी, जैसे ही नीट का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद में आपने ये फॉर्म अप्लाई कर देना है। आर्मी ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर आपको प्रॉपर विजिट करना है। ये जो मैंने बताया ये ऑप्शन दोनों फीमेल कैंडिडेट के लिए ही हैं। एम्स बीएससी नर्सिंग और आर्मी में जो बीएससी नर्सिंग है दोनों ही ठीक हैं, दोनों ही अच्छे course हैं। आर्मी बीएससी नर्सिंग का नीट के थ्रू admission होता है। अगर इसमें आपका admission होता है तो इसकी अपॉर्चुनिटी आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी है। ये एम्स के लिए अगर आपका हो जाता है तो इसके बाद में आप इसकी भी ट्राई कर सकते हैं। तो फीमेल कैंडिडेट के लिए दूसरा ऑप्शन ये है। अब मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए अगर जिनको mbbs नहीं मिलता है और mbbs की रेंज में नहीं है, private नहीं कर सकते, तो उसके बाद में मैं तीसरा उनका जो ऑप्शन है वो सजेस्ट करूंगा bams आयुर्वेद, क्योंकि अभी आयुर्वेद का अच्छा प्रचलन है। आप आयुर्वेद course करके आराम से अपना फ्यूचर बना सकते हैं। इसमें आप पीजी भी कर सकते हैं आयुर्वेद में। तो मैं आपको बोलूंगा कि bams के बाद mbbs नहीं मिलने पर अगर आप government की रेंज में आ रहे हैं, इसके मार्क्स आपके आ रहे हैं कि मार्क्स इस रेंज तक सिलेक्शन हो जाएगा, इसकी कट ऑफ मैंने ऑलरेडी प्रेडिक्ट कर रखी है, तो आपको bams का ऑप्शन ले लेना चाहिए। थर्ड ऑप्शन में bams का ही यहाँ आपको प्रेफर कर रहा हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन अगर bams government, आप कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो bams को लाइक कम करते हैं तो वो bds भी ले सकते हैं। देखो bds भी अगर आप लेंगे तो भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। bds में भी आप अपना करियर बना सकते हैं, इसमें आगे एमडीएस कर सकते हैं, रिसर्च प्रोग्राम है इसमें काफी सारे, तो वो आप bds से भी कर सकते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन आप bds सेलेक्ट कर सकते हैं। अब वेटनरी मैं bds और bms के बाद लेता हूं वेटनरी का ऑप्शन, क्योंकि ये थोड़ा सा मेल कैंडिडेट के लिए सूटेबल है, फीमेल कैंडिडेट के लिए सूटेबल थोड़ा सा कम रहता है, लेकिन आजकल फीमेल कैंडिडेट भी इसमें काफी इंटरेस्ट ले रही हैं, यानी कि ये course फीमेल कैंडिडेट भी काफी चूज कर रहे हैं। जिन एरियाज में वेटनरी के अच्छे स्कोप हैं, जैसे राजस्थान हो गया, यूपी हो गया, हरियाणा हो गया, जो साउथ के भी स्टेट हैं उसमें भी वेटनरी के काफ़ी स्कोप हैं। तो MBBS नहीं मिलने पर आप दूसरा ऑप्शन वेटनरी भी चूज कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट दूसरा ऑप्शन वेटनरी भी चूज कर सकते हैं। मेरी ये प्रायोरिटी फाइव पर है, क्योंकि मैं आपको जब सजेस्ट करूंगा तो आप पहले बीएमएस या फिर bds और उसके बाद वेटनरी लें। यहाँ दो ऑप्शन में आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। जैसे bds से पहले आप वेटनरी चूज कर सकते हैं, वेटनरी चूज कर सकते हैं bds से पहले, लेकिन वेटनरी से पहले आप बीएमएस रखेंगे तो वो आपके लिए बेटर ऑप्शन है। तो आप इनमें दोनों में अप डाउन कर सकते हैं आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग। अगर आपको government में ये सारे नहीं मिल रहे हैं, मैं private की बात नहीं कर रहा, private की मैंने बात सिर्फ MBBS के लिए ही की है यहाँ, कि अगर आपको private MBBS मिलता है, fees अफोर्ड कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं यहाँ private MBBS. मैंने यहाँ bds के लिए private के लिए अभी बात नहीं की है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। MBBS के लिए ही private के लिए बात की है और न ही मैंने बीएमएस, bds और वेटनरी की private के लिए बात की है, अभी ये बातें मैंने नहीं की हैं इसमें। अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट में हम लेते हैं आईसीआर। अगर आपका इनमें नहीं होता है, government में किसी में भी नहीं हो रहा है, government में MBBS में भी नहीं हुआ, government और private में, एम्स नर्सिंग में फीमेल कैंडिडेट के लिए इनमें भी नहीं हुआ, बीएमएस government में भी नहीं हुआ, bds government में भी नहीं हुआ, वेटनरी government में भी नहीं हुआ है, तब आप आईसीआर चूज कर सकते हैं। आईसीआर सीयूटी का एग्जाम हुआ है अभी रिसेंटली एग्जाम हो गया है, उसके वीडियोस वगैरह registration के मैंने ऑलरेडी बना दिए थे, तो आप आईसीआर भी यहाँ ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। इससे एग्रीकल्चर के ग्यारह कोर्सेज हैं, इसमें बीएससी एग्रीकल्चर भी होता है, उसके अलावा टेन कोर्सेज और भी हैं, जैसे डेयरी टेक्नोलॉजी हो गया और बहुत सारे कोर्सेज हैं। तो आप इसमें आईसीआर में भी अपना करियर बना सकते हैं, यूजी कर सकते हैं, पीजी कर सकते हैं। इसमें एग्रीकल्चर ऑफिसर की वैकेंसी आती है। तो अगर आपने सीयूईटी का एग्जाम दिया है आईसीआर के थ्रू counseling करवा के आप आईसीआर का कॉलेज भी ले सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट ऑप्शन आप bhms भी कर सकते हैं, अगर इनके government में आपका नहीं हो रहा है किसी में भी, अगर आपका bhms government में हो रहा है तो bhms यहाँ ले सकते हैं। इसके बाद में बीएसएलपी course कर सकते हैं, जो बीएसएलपी course है वो भी आप कर सकते हैं। इसके बाद में बीएससी नर्सिंग course भी कर सकते हैं, जो मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए होता है। ये बीएससी नर्सिंग अपने स्टेट से भी होता है और ऑल इंडिया से भी होता है बीएससी नर्सिंग। तो ऑल इंडिया में नीट के थ्रू भी आप ले सकते हैं और कई स्टेट नीट के थ्रू बीएससी नर्सिंग भी लेते हैं। तो कुछ स्टेट अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं बीएससी नर्सिंग के लिए और कुछ स्टेट्स हैं वो ट्वेल्थ के स्कोर पर भी बीएससी नर्सिंग में admission लेते हैं। तो आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग इसको चूज कर सकते हैं। उसके बाद में लास्ट टेन नंबर पर मैं आपको बोलूंगा कि पैरामेडिकल course में आप admission ले सकते हैं।
पैरामेडिकल, इनमें किसी में भी government में आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, इनमें कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो आप पैरामेडिकल कोर्सेज में भी admission ले सकते हैं। पैरामेडिकल कोर्सेज में admission आप दो प्रकार से ले सकते हैं। अगर आपने एम्स का फॉर्म भरा है तो एम्स में पैरामेडिकल कोर्सेज काफी हैं, तो एम्स में भी आप पैरामेडिकल कोर्सेज में admission ले सकते हैं। एम्स के ये सारे पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, इनमें आप admission ले सकते हैं। सीटें भी इसमें दिखा रखी है। आपने एम्स में अगर पैरामेडिकल course के लिए अप्लाई कर रखा है तो एम्स की वेबसाइट पर जाकर के आप देख सकते हैं और आपको एग्जाम देना है एम्स का। अगर आपने registration कर रखा है तो इसके पैरामेडिकल course में admission ले सकते हैं। अदरवाइज आप स्टेट के पैरामेडिकल कोर्सेज में भी admission ले सकते हैं। स्टेट के पैरामेडिकल कोर्सेज में भी admission ले सकते हैं। यही पैरामेडिकल कोर्सेज स्टेट में भी होते हैं, कुछ नीट स्कोर पर भी होते हैं तो कुछ ट्वेल्थ के स्कोर पर भी होते हैं स्टेट में, और कुछ स्टेट अपना एग्जाम दिलाते हैं पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए। तो आप जिस स्टेट से आते हैं देख लें आपके स्टेट में पैरामेडिकल कोर्सेज में admission किस बेस पर हो सकता होता है, तो आप उसमें भी अपना कैरियर बना सकते हैं इसमें। तो ये मैंने आपको कोर्सेज बता दिए हैं कि आप किस प्रकार से प्रायोरिटी दें। ये मैं आपकी सिचुएशन नहीं जानता कि क्या आपकी सिचुएशन है, मैंने इसके अकॉर्डिंग बता दिया है कि इसमें आप आगे क्या कर सकते हैं। जैसे कि मान लो MBBS का तो फ्यूचर है ही है, इसमें एक ऐसा होता है कि थोड़ा सा MBBS कंप्लीट करने के बाद में थोड़ा सा सोचना पड़ता है, एक दो साल के लिए थोड़ी परेशानी होती है कि मैं अब क्या करूं, पीजी करूं, एमओ ज्वाइन करूं, लेकिन वो दो तीन साल का समय निकल जाता है, कोई पीजी में निकल जाता है, कोई एमओ ज्वाइन कर लेता है। तो इसमें अभी बेरोजगारी नहीं है, आने वाले टेन ईयर में भी बेरोजगारी नहीं रहेगी। तो इस course के बारे में तो आपको सोचना ही नहीं है। अगर आपको ये मिल सकता है तो ले लेना है बिल्कुल, अगर आप fees अफोर्ड कर सकते हैं private की तो उस कंडीशन में भी ले लेना है। एम्स नर्सिंग के स्कोप्स मैंने आपको बता दिए हैं। एम्स के जो बीएससी नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी निकलती है, अदर स्टेट में भी निकलती है, तो काफी सारी वैकेंसी निकलती है, private जॉब भी इसमें काफी है। आर्मी बीएससी नर्सिंग का तो कहना ही क्या है, ये तो इसमें तो ये तो खुद जॉब मिलता है, इसमें आर्मी की तरफ से खुद जॉब दिया जाता है, तो ये तो ऑफिसर लेवल की वैकेंसी है। इसमें अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो मैं सोचता हूं कि आपका बहुत ही अच्छा लक रहेगा। bms में भी आजकल काफी सारी अपॉर्चुनिटी है, इसमें आप अपना खुद का क्लिनिक स्टेब्लिश कर सकते हैं, क्योंकि लोगों का आजकल आयुर्वेद की तरफ में काफी रुझान है। और इसके बाद में आप पीजी रिसर्च प्रोग्राम करके भी आगे कर सकते हैं। bds में भी अपना क्लिनिकल स्टेब्लिश कर सकते हैं आप। government की कुछ वैकेंसियां निकलती हैं उसमें भी जॉब ले सकते हैं। वेटनरी में भी यही है, वेटनरी में खुद का क्लिनिक भी स्टेब्लिश कर सकते हैं और आजकल वेटनरी के स्कोप भी ठीक ठाक सी हैं, इतने खराब नहीं है। government की भी कुछ वैकेंसियां निकलती हैं, ज्यादा वैकेंसी तो नहीं निकलती हैं। तो ये तीनों course सिमिलर से course हैं इसमें। इसके बाद आप आई सी आर का course का मैंने बता दिया है कि इसमें एग्रीकल्चर ऑफिसर वगैरह की वैकेंसी निकलती है, पीजी प्रोग्राम कर सकते हैं इसमें आप। bhms में भी सेम bams की तरह ही है स्कोप इसमें। बी एस एल पी जो पैरामेडिकल course है, बीएससी नर्सिंग है, इनमें आप government जॉब तो कम निकलते हैं, लेकिन private जॉब पा करके अपनी लाइफ अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं। ये मैंने देखा है बहुत से स्टूडेंट को, तो इसमें आप कर सकते हैं। एम्स से भी पैरामेडिकल course कर सकते हैं, अपने स्टेट से भी पैरामेडिकल course कर सकते हैं। अब बात करें हम कि ड्रॉप लें या इनमें किसी में admission ले लें। सबसे बड़ी बात सबसे बड़ी बात दिमाग में यही आती है हमारे कि ड्रॉप लें या इसी साल किसी course में admission ले लें। तो देखो, मेरा कहना यह है कि आपके अगर ड्रॉप तीन या चार ड्रॉप ही हुए हैं तो आप ड्रॉप ले सकते हैं। आपके मार्क्स अगर पाँच सौ से ऊपर हैं, चार सौ से ऊपर वाले भी ऐसे स्टूडेंट मैंने देखे हैं कि ड्रॉप लेके चार या पांचवें में इस बार उन्होंने साढ़े छह सौ का स्कोर किया है, तो आप इस कंडीशन में ड्रॉप ले सकते हैं। अगर आपके तीन या चार ड्रॉप ही हुए हैं तो एक ड्रॉप और ले सकते हैं आप। अगर आपका स्कोर इस बार तीन सौ से डाउन ही आ रहा है, तीन सौ से डाउन आ रहा है और आपके ड्रॉप ऑलरेडी तीन चार हो चुके हैं, तो फिर आपको कहीं ना कहीं admission ले लेना चाहिए। आपके मार्क्स इंप्रूवमेंट नहीं हो रहे हैं, आपके ड्रॉप ज्यादा हो रहे हैं, तो आप इस बार admission ले लें, क्योंकि आगे आगे कंपटीशन बढ़ता ही जाता है। ड्रॉप चार या पांच या तीन या चार का मतलब है कि आपका स्कोर इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है और तीन सौ से कम मार्क्स भी आपके अभी हैं, तो आप कितना मार्क्स बढ़ा पाएंगे ये आपकी स्ट्रेंथ पर है। लेकिन फिर भी मैं सोचता हूं उन कैंडिडेट्स को admission ले लेना चाहिए इस बार। तो आप अपने फैमिली के साथ में बैठ के डिसीजन ले लें कि हमारे तीन चार ड्रॉप हो गए हैं, हम आगे अभी नहीं कर पाएंगे, आगे स्कोर इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, तो इस बार आप किसी ना किसी course में admission जरूर ले लें। अगर medical फील्ड में नहीं आप जा पा रहे हैं तो अदर स्ट्रीम भी चेंज कर सकते हैं इसमें। अब बात करें आगे नेक्स्ट पॉइंट की कि मैं इस साल किसी course में admission ले लूं और अगले साल mbbs के लिए तैयारी कर सकता हूं क्या? तो ये काफी सारे स्टूडेंट की का क्वेश्चन होता है और मैं इसका जवाब आपको बिल्कुल एक्यूरेट दूंगा कि आप कर सकते हैं। आपके तीन या चार ड्रॉप हो गए तब आप admission लेके नीट की तैयारी कर सकते हैं। अगर आपके सिर्फ तीन ही ड्रॉप हुए हैं, आपका स्कोर चार सौ के नियर बाई आ रहा है, तो आप प्योरली ड्रॉप लें, admission लेने की जरूरत नहीं है किसी course में। मैं फिर से बोलता हूं, आपके सिर्फ एक दो तीन ड्रॉप हुए हैं, आपका स्कोर चार सौ से ऊपर आ रहा है, तो आप ड्रॉप ले लें, आपका इंप्रूवमेंट हो जाएगा। लेकिन अगर आपका स्कोर ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, पाँच सौ के नियर बाई आपका स्कोर है, पाँच सौ पचास के नियर बाई स्कोर है, आपका पाँच सौ अस्सी के नियर बाई है, छह सौ से डाउन है, आपका किसी government कॉलेज में bms, वेटनरी, bhms में admission मिल रहा है, आपके ड्रॉप चार या पांच हो गई, तो मैं कहता हूं यहां आप किसी course में admission लेकर के फिर नीट की तैयारी कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं? नीट की तैयारी के लिए आजकल आपके पास में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स की भरमार है। आप अच्छे अच्छे प्लेटफॉर्म पर मात्र दो तीन हजार रुपए में course खरीद करके आप अपना कैरियर बना सकते हैं। इतने सस्ते course हैं, काफी सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो चार हजार में, दो हजार में, तीन हजार में, छह हजार में course प्रोवाइड करवाते हैं और उनके पास में इतने अच्छे अच्छे टीचर हैं ऑनलाइन के। तो आप उन प्लेटफॉर्म से course खरीद करके आप किसी course में admission लेते हुए mbbs की तैयारी करके अगले साल mbbs में admission ले सकते हैं। ऐसा एग्जाम्पल इस बार मेरे पास है। इस बार ऐसे काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पिछली बार bams में admission लिया है, bds में admission लिया है, bhms में admission लिया है। उनका स्कोर छह सौ तीस, छह सौ पैंतालीस, इवन एक कैंडिडेट का स्कोर मेरे पास छह सौ बयासी का भी है। तो ऐसे एग्जाम्पल हैं। तो आपके अगर ज्यादा ड्रॉप हुए हैं तभी आप किसी course में admission लेना है। अगर आपके दो तीन ड्रॉप तक भी हुए हैं तो अच्छे मार्क्स हैं तो फिर आप किसी course में admission लेके फिर आप तैयारी न करें, आप प्योरली ड्रॉप लें। इस कंडीशन में आपके दो ड्रॉप हो गए हैं, तीन ड्रॉप हो गए, आपका स्कोर साढ़े पांच सौ से ऊपर आ रहा है, इसमें आपको ड्रॉप भी देखना है, स्कोर भी देखना है और फिर अपनी फैमिली के साथ में बैठ के डिसीजन लेना है। देखो, अपने परिवार के साथ बैठ के लिया हुआ डिसीजन में कभी आगे आपको पछतावा नहीं होगा। आप अकेले डिसीजन लेंगे उसके कुछ डीमेरिट्स भी हो सकते हैं, इसलिए आप अपने परिवार के साथ में बैठ के डिसीजन लें। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं, कौन से course में प्रिफेयर करना है, कौन सा course लेना है, कौन से course में admission लेना है, ये मैंने मेरे अकॉर्डिंग बताया है। आप अपने सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपना course चूज करें। ये कोई जरूरी नहीं है कि mbbs ही सब कुछ है। mbbs के अलावा भी बहुत सारे ये जो मैंने आपको कोर्सेज बताए हैं, इनमें अच्छे कैरियर बनाते हैं, अच्छे डॉक्टर्स बनते हैं और स्टूडेंट अच्छे अपने लाइफ सेट करते हैं, अपने अच्छी लाइफ जीते हैं। ये मैंने देखा है, इसलिए मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूं कि अगर आपको mbbs नहीं मिले तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं है, आप अदर कोर्सेज में भी अपना करियर बना सकते हैं। अब अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं। एक all india quota के लिए बुक अवेलेबल है, एक state quota के लिए है और एक ayush वेटनरी, दोनों के लिए बुक अवेलेबल है। ये जो तीन प्रकार की बुक है, इनमें all india quota पंद्रह percent, AIIMS, JIPMER, E S I C, D U I P internal, B H U, M U, deemed, central pool quota की category wise, college wise cut off दी गई है, बॉन्ड डिटेल्स दी गई है, आपको कैसे चॉइस फिल करना है ये दी गई है। चार सौ पेजेस की बुक में मैंने क्या लिखा है सोचो, आप देख सकते हैं। इतनी मेहनत करके ये बुक तैयार की है। तो इसमें जो चॉइस लिस्ट रहेगी उसमें बॉन्ड की डिटेल इस प्रकार से आप कौन सी कॉलेज में कब की कॉलेज है, कैसे कैसे प्रिपेयर करना है आपको, कैटेगरी चार साल की कट ऑफ दे रखी है। इसमें आप इस बार जो आपकी रैंक आ रही है उसमें पंद्रह मार्क्स ऐड करके देख सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। counseling प्रोसेस को फ्लो चार्ट से समझा रखा है। स्टेट की बुक में भी ये सारी सेम फैसिलिटी सारे स्टेट के लिए अवेलेबल है। कट ऑफ अवेलेबल है। स्टेट का अलग अलग प्रोसीजर होता है admission का, वो मैंने सभी स्टेट का समझाया गया है। स्टेट के आप चॉइस फिल कैसे करेंगे, क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। ऐसे ही ayush और वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी दे रखी है। ayush और वेटनरी की बुक में भी कट ऑफ वगैरह सब कुछ दे रखी है, fees की डिटेल दे रखी है, आपको कहाँ admission लेना चाहिए, कहाँ admission नहीं लेना चाहिए, ये सारी बातें मैंने आपको बताई है। अब इसमें आप जैसे ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो तीनों बुक्स का लिंक मिल जाएगा। हमारी वेबसाइट का भी यहाँ लिंक है chopra education dot in, इससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के मोर पर क्लिक करेंगे तो ये आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बुक्स का, और वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इस प्रकार जिस बुक को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे, आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि हमारी जो पेड सर्विसेज हैं वो लिमिटेड सर्विसेज हैं। पिछली बार हमने रिजल्ट के बाद में मना कर दिया था कि हम अभी पेड सर्विसेज नहीं ले सकते, तो लिमिटेड सर्विसेज हैं। अगर आपने पेड सर्विस के लिए कॉन्टेक्ट करना है तो आप हमारी बुक डाउनलोड करने के बाद हमारे से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी कोर्सेज के बारे में। बाकी नई जानकारी के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।